हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम Directorate of education की तरफ से दी जाने वाली क्रियाकलाप नंबर 57 करेंगे, जो कि class KG-2 सेकंड के लिए है। बेटा ये worksheet 9 सितंबर 2020 की है। स्टूडेंट, यहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पे अपने टीचर का नाम लिखेंगे और यहाँ पे अपना class और सेक्शन लिखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज की worksheet. Worksheet शुरू करने से पहले बेटा प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि आगे आने वाली worksheet और video आपको आसानी से मिल जाए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet fruits. Mummy had kept all the fruits in the basket, but little Raju took out all the fruits from the basket and mixed them with the other things. Help Raju in identify the fruits and putting them back into the basket. Write the correct serial number of the fruit in the basket. Mummy ने सारे फल टोकरी में रखे थे, लेकिन नन्हे राजू ने फलों को बाकी चीज़ों के साथ मिला दिया। फल पहचान कर टोकरी में रखने में राजू की मदद कीजिए। इनके लिए फलों की संख्या क्रम टोकरी में लिखिए। तो बेटा देखो, राजू ने क्या किया, सारे फ्रूट्स निकाल के अलग-अलग मिक्स कर दिया। तो हमें जो फ्रूट्स हैं उसके नंबर्स को बास्केट में रखना है। तो पहले हम देखते हैं क्या-क्या चीज़ें हैं। Onion, pineapple, leaf, egg, apple, banana and orange. तो इनमें से बेटा जो भी फ्रूट्स हैं ना, उसे हमें कहाँ रखना है, बास्केट के अंदर रखना है उसे हमें। तो आइए करते हैं आंसर बेटा। तो देखिए सबसे पहले क्या हो जाएगा, क्रम से रखना है, serial wise. Number two, two पे क्या है, पाइनएप्पल। पाइनएप्पल क्या है, फ्रूट। लीफ नहीं रखेंगे यहाँ पे, अनियन भी नहीं रखेंगे। उसके बाद एग भी नहीं रखेंगे। नंबर फाइव, फाइव पर क्या है, एप्पल। नंबर सिक्स, सिक्स पर क्या है, ऑरेंज। सॉरी, सिक्स पर क्या है, बनाना। और नंबर सेवन पे क्या है, ऑरेंज। तो कौन कौन से नंबर आए, टू, फाइव, सिक्स और सेवन। ये नंबर कहाँ पे आए, बास्केट के अंदर, क्योंकि फ्रूट्स कौन कौन से, जो भी फ्रूट्स हैं उनको हम सर्कल कर देते हैं। ये फ्रूट है, ये फ्रूट है और ये फ्रूट है। तो ये सब क्या है, फ्रूट्स है, और इनको हमने क्या कर दिया है, सर्कल कर दिया है। आगे देखते हैं बेटा क्या दिया गया आपकी worksheet में। Which is your favourite fruit, draw its picture and colour it. Also tell your parents why do you like it so much. आपका पसंदीदा फल कौन सा है, उसका चित्र बनाइए, उसमें रंग भरिए और अपने माता-पिता को बताइए कि यह फल आपको क्यों पसंद है। तो बेटा आपका फ्रूट कौन सा फेवरेट फ्रूट है, पहले आपको वो लिखना है। उसके बाद उसका डायग्राम बनाना है, सुंदर सा उसकी ड्राइंग बनाइएगा और उसमें रंग भरिएगा। तो अगर मेरा, अगर आप पूछते हैं कि फेवरेट फ्रूट कौन सा है, तो मेरा फेवरेट फ्रूट है एप्पल। मुझे एप्पल बहुत पसंद है। और क्यों पसंद है, क्योंकि इसका टेस्ट मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो आइए करते हैं इसका आंसर बेटा हम।
तो देखिए क्या होगा बेटा इसका आंसर, मुझे सेब बहुत अच्छा लगता है क्योंकि मुझे इसका स्वाद बहुत पसंद है। अब देखो अच्छा क्यों लगेगा, क्योंकि उसका टेस्ट अच्छा लगता है ना, इसलिए। तो मुझे सेब बहुत अच्छा लगता है क्योंकि मुझे इसका स्वाद पसंद है। ठीक है, आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं बेटा। देखिए क्या है next question, why it is important to eat fruit, discuss with your parents. फल खाने क्यों ज़रूरी हैं, अपने माता-पिता से चर्चा कीजिए। देखो फल जो होते हैं, फ्रूट्स बेटा हेल्दी होते हैं, हमें एनर्जी देते हैं, हमें ताकत देते हैं, हमें स्ट्रॉन्ग बनाते हैं, इसीलिए हमें फ्रूट्स खाने बहुत ज़रूरी हैं। तो आइए लिखते हैं बेटा इसका आंसर हम। तो देखिए क्या होगा इसका आंसर, फल खाने से हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहता है, फल हमें शक्ति पहुंचाते हैं, फल खाने से हम, या आप लिख दीजिए यहाँ पे, हम स्वस्थ और मजबूत रहते हैं। दोबारा देखिए बेटा इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये फर्स्ट का आंसर है, ये सेकंड का। फल खाने से हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहता है, फल हमें शक्ति पहुंचाते हैं, फल खाने से हम स्वस्थ और मजबूत रहते हैं। तो बेटा आपकी worksheet complete कीजिए, worksheet complete करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.